देखिए जनरली होता क्या है, काफ़ी सारी चीज़ें जब हम लोग टेक्निकल्स पर आते हैं तो काफ़ी सारे पॉइंट्स मिलते हैं जिसके आधार पर फिर हम लोग आगे की तरफ अपनी रीडिंग्स करते हैं। अब इसी में सपोर्ट रेजिस्टेंस हो जाते हैं, जोन्स वगैरह हो जाते हैं अपने सप्लाई एंड डिमांड्स के जो जोन होते हैं। सप्लाई इन द सेंस ये आपका एक तरह का रेजिस्टेंस है और ये पूरा जोन बनता है, ये जो जोन बन जाएगा, ये अपना रेजिस्टेंस ये बन जाता है अपना सब सप्लाई इन द सेंस कि आपका resistance, supply resistance demand support, supply become resistance, resistance become supply, resistance become support, support become resistance, ये चलता रहता है। अच्छा, इन सप्लाई एंड डिमांड्स में काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, वेरिएशंस इन्हें हम बोल सकते हैं। वेरिएशंस इन द सेंस कि जब प्राइस को हम लोग रीड कर रहे होते हैं, और बहुत ध्यान से सुनिएगा, जब कोई चीज़ क्लियर कर रहे हैं ना, या जब कोई भी चीज़ समझा रहे हैं, तो उसमें ये नहीं कि आप ट्राई करो कि कैसे मैसेज करें और कैसे कॉल कर लें। During the class call, during the class Whatsapp पर मैसेजेस, क्या फ़ायदा करने का, इससे डिस्टर्बेंस होती है। कॉपी बनाइए, उस पर नोट्स अपने लिख लीजिए, कुछ भी अगर डाउट है ना तो लिख लो उसको। हो सकता है जो आपके डाउट है वो क्लास खत्म होते होते वो ऑलरेडी वो सब खत्म हो जाए, तब भी नहीं हो रहा तो फिर हमसे क्लियर करो। पेशेंस के साथ जो चीज़ें बोलो उसको सुनते रहो। और पहले ही हमने बोल रखा है कि डायरी में नोट्स बना, नोट्स बनाते रहो। <clears throat> अब जैसे वेरिएशंस पर थे हम लोग, वेरिएशंस इन द सेंस के काफ़ी सारी चीज़ें हैं, किस तरह से प्राइस एक्शंस को अपने कंफर्ट जोन के अकॉर्डिंग, कंफर्ट जोन का मतलब हो गया कि जिस पर हम आप कंफर्ट हो, जिस पर आप कंफर्टेबल फील करो, उस जोन में ला करके हम लोग प्राइस को कैसे रीड, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट उसको बनाना नहीं है, तो जितना हो सके बिल्कुल सिंपल वे में लेकर के चलेंगे। बिकॉज अगर हम कॉम्प्लिकेट करने जाएंगे मार्केट को तो वो ऑलरेडी इतनी कॉम्प्लिकेट है, हम अगर और उसको कॉम्प्लिकेट बनाएंगे तो फिर बिगड़ जाएगा मामला। ये समझ रहे हैं ना, वो ऑलरेडी इतने सारे वेरिएशंस में मार्केट चल रही है, यही इसकी जादूगरी है। अगर आप इसको बॉलिंजर बैंड के अकॉर्डिंग देखो तो आपको लगेगा कि पूरी मार्केट बॉलिंजर बैंड के अकॉर्डिंग ही चल रही है। हटा दो बॉलिंजर बैंड, आप 200 मूविंग एवरेज लगा दो, आपको लगेगा कि पूरी मार्केट 200 मूविंग एवरेज के अकॉर्डिंग ही चल रही है। उसके नीचे तो गिर जाती है, ऊपर जाती है तो ऊपर चली जाती है। फिबोनाची तो फिबोनाची से चल रही है ना। गैन फैन लगा दो, जैसे लगाओ मार्केट बिल्कुल आपको वैसे ही रन होती हुई दिखाई पड़ेगी। आप न्यूमेरिकल नंबर्स लगा दो, तो इतने सारे वेरिएशंस हम लोग जब पुट कर रहे हैं मार्केट में और वो सभी से चलती हुई दिखाई पड़ रही है हम लोगों को, तो इसका मतलब कि वो ऑलरेडी इतनी कॉम्प्लिकेट है और हम उसको कॉम्प्लिकेट कैसे बना देते कि नहीं, अब इस पर हमने सपोर्ट लाइन भी डाल दी, ये इस तरह से अपनी हमने <clears throat> सपोर्ट लाइन छोड़ दी। ओके, अब इस सपोर्ट के बाद से हमें ऐसा दिख रहा है कि ये देखिए ये एक रेजिस्टेंस एरिया भी है। ओके, अब मार्केट इस जगह पर फंसी हुई है, ऐसे ऐसे करके सब सारी चीज़ें हम लोग देख रहे हैं। अब हम लोगों ने क्या किया ना, एक अपने सपोर्ट लाइन और एक ट्रेंड लाइन के बीच में एक वेरिएशन ने और डाल दिया। अरे नहीं, ये आपका सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस जैसे ही नीचे की तरफ जाएगा ना, क्योंकि ये सपोर्ट एरिया है तो थोड़ा सा रिट्रेस होने के बाद हो सकता है प्राइस यहीं से आपका नीचे की तरफ गिर जाए। तो ये एनालिसिस जो हम करने बैठते हैं ना, हमें किसी भी हाल में ट्रेड चलता हुआ दिखाई पड़ना चाहिए। तो मार्केट जहां पर भी है, हमारा सबकॉन्शियस माइंड वहीं पर अपने लेवल्स ड्रॉ करने लगता है। ऑलरेडी ये इतनी कॉम्प्लिकेटेड है और हम इसको कॉम्प्लिकेट करने जाएंगे तो फिर कुछ नहीं होगा।
हमारा काम है मार्केट को आसान बना, उसे आसान बना करके समझना। वो जैसे ही जैसे चल रही चलने दो, आसान बना करके हम लोग कैसे चल सकते हैं। कुछ चीज़ें हैं जैसे कि <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट है, यही एक शब्द ऐसा है, ये एक शब्द ही ऐसा है जो कि अपनी इस मार्केट में प-, जब हम लोग काम नहीं कर रहे थे तब भी था, आज भी है और ये रहेगा। फिक्स पैटर्न, सबका अपना एक फिक्स पैटर्न होना ही चाहिए। इसके बारे में आपको कोई बात करते हुए दिखाई नहीं पड़ेगा। एक्चुअली इसमें क्या है कि हमारी आपकी कोई गलती नहीं है। किसी भी चीज़ को अगर आप नहीं जान रहे हो और उसको हम दिखा रहे हैं, भले ही वो झूठ है लेकिन उसे आप नहीं जान रहे हो, तो हम अगर उसको बार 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 दिखाएंगे तो आपको लगेगा कि यही सच है। पीछे की रियलिटी देखना बड़ा आसान होता है, लेकिन आप देखोगे कैसे, आपको पता ही नहीं कि पीछे भी कुछ होता है। आप जब उसको और एक्सप्लोर करने जाओगे तो फिर समझ में आएगा नहीं, कुछ हिस्से थे जो कि हमसे छूट रहे थे, लेकिन वो, वो कैसे आपको बार बार चमक धमक लगा करके या फिर जैसे भी है आपको वही चीज़ प्रमोट की जाएगी जिससे कि फायदा होने वाला है दूसरे को। फिक्स पैटर्न ये इतने ज़रूरी होते हैं कि हर किसी का अपना एक फिक्स पैटर्न है, हर किसी का होता ही है, हर किसी का होगा। लेकिन क्योंकि रोज़ रोज़ ट्रेड करवाना है, रोज़ रोज़ आपको ट्रेड करना है, रोज़ प्रॉफिट भी करना है, हर कोई यहाँ पर प्रॉफिट करना है ना, तो बहुत तरह के, अ, ब-, सिस्टम्स, अ, ब-, चल रहे हैं। बहुत तरह से आपको कोशिश की जा रही है कि कैसे भी करके बस ट्रेड करो, रोज़ ट्रेड करो, जिससे कि ब्रोकर की जेब में भी पैसा जाए, जिससे कि मार्केट से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, गवर्नमेंट तो यही चाह रही है कि उसके पास पैसा जाता ही रहे। नए नए कानून उनके इसीलिए आते हैं, कहीं कोई ट्रेडर का फ़ायदा वायदा नहीं होता, कोई ट्रेडर के फ़ायदे के लिए काम नहीं हो रहा, ट्रेडर के फ़ायदे के लिए काम कर रहे हैं, ये उनको दिखाया जाता है। उसकी आड़ में बहुत बहुत तरह से बस कैसे भी करके गवर्नमेंट के पास इसका रेवेन्यू जाना चाहिए, ब्रोकर के पास इसका रेवेन्यू जाना चाहिए, आपके थ्रू गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू जाए, ब्रोकर कमाएगा, उस ब्रोकर में भी उसको टैक्स मिला करके गवर्नमेंट को जाना है, सबको जाना है। क्यों कोई चाहेगा कि आप एजुकेटेड हो? कोई नहीं चाहता। ये आपको करना पड़ेगा कि कैसे होगा। लेकिन अभी इतनी बातें हम आपको बोल रहे हैं ना, हम बोल रहे हैं इसलिए आप सुन रहे हो, लेकिन आप जनरली देखते होगे कि कहीं पर ये सारी बातें एक्चुअली नहीं होती। आपको पता है क्या बना दिया है, अरे ये तो पैसा बना रहा है, कोई ना कोई सिस्टम तो इसके पास होगा, एक इस तरह का ये डिब्बा बनाता होगा और इसके अंदर इसने कुछ अपनी लाइंस ड्रॉ कर रखी होंगी, और जैसे ही प्राइस यहाँ से नीचे जाता होगा ये बाई कर लेता है और ये प्रॉफिट बना लेता है। ठीक है, हमें कैसे भी करके ये वाला सिस्टम पता चल जाए, बाकी तो हम सब कर लेंगे, मेरे हमें सब आता है, हम सब, सब कुछ कर लेंगे, बस हमें ये अपने अपना सिस्टम बता दे, हमें सब आता है, हम कर लेंगे। हमें सिर्फ थोड़ी सी चीज़ ये बता दो, एंट्री कहाँ पर लेनी ये बता दो, हम सब कर लेंगे। ये हो गई है मार्केट। आपको मालूम नहीं है एंट्री कहाँ पर ले रहे हैं और किस तरह से एंट्री कर रहे हैं, लेने में आज की राउंड फिगर करें तो करीब सात आठ साल हो चुका है काम करते करते हमें। और मार्केट में ऐसे ऐसे लोग काम कर रहे हो चालीस चालीस पैंतालीस पैंतालीस साल पचास पचास साल से मार्केट के अंदर काम कर रहे हैं और करते रहे, लेकिन क्योंकि हमें जल्दी चाहिए, जल्दी चाहिए, हमें पैसा बनाना है, इतना आसान नहीं है। टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। पैसा बनता है लेकिन ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, ये बताया ही नहीं जाता। एक्चुअली ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, नहीं तो समझ में आएगा तो फिर नहीं कर पाओगे, लोग नुकसान करेंगे और आपकी इसी कमजोरी का फायदा फिर उठाया जाएगा। ये चीज़ हम बार बार आपको इसीलिए बता रहे हैं ताकि मन में अगर किसी के भी कोई संकोच हो, क्योंकि ग्रुप में अभी जितने लोग हैं जैसे फोर्टी सिक्स परसेंट हमें दिखाई पड़ रहे हैं, तो हो सकता है फोर्टी सिक्स परसेंट में से थर्टी परसेंट लोग ये, तीस लोग ये जानते हो, लेकिन हो सकता है सोलह लोग ये बात ना जानते हो। कोशिश करो ये वो ये एक पैटर्न जो होता है ना सीखने के पूरा प्रोसेस, उस प्रोसेस में आप, और ये चीज जो हमने ऊपर लिखी हुई है फिक्स पैटर्न, ये एक्चुअली क्या होता है, मार्केट को हमें कैसे देखना है, क्योंकि अभी हमने बताया ना कि बहुत सारी वेरिएशंस हैं, उन वेरिएशंस में से आप कौन से वेरिएशन पर आप, आप कौन से वेरिएशन पर आप कंफर्टेबल हो वो हमें देखना है। हमारा काम क्या है कि जितने भी मेथड्स हम आपको बताएंगे ना उसमें से अपने लिए सबसे बेहतर चीज चुनना, सबसे बेहतर कोशिश यही करना कि एक अच्छे फॉर्मेशन के थ्रू आप आगे बढ़ो मार्केट के अंदर। हमारा अपना जो मानना है वो है यही हमारा मेन टूल, सबसे इंपॉर्टेंट टूल है ये, और यही सबसे जरूरी। ये बना आपका एक, जैसे ही प्राइस आपका इस वाली लाइन के पास में आए, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये क्या है? ये कोई आर्ट थोड़ी ना है कि हमने ऐसे लाइंस बना दी और प्राइस आ रहा जा रहा है और ये हम ड्रॉ कर रहे हैं। एक्चुअली ये चीज आपको मार्केट में दिखाई पड़ेंगी। फाइंड करने अगर हम लोग जाएंगे ना तो हमें ये सारी चीजें दिखाई पड़ेंगी, लेकिन फाइंड नहीं करना है। अभी मार्केट में इस तरह का मूव नहीं हो रहा, मार्केट कुछ इस तरह से मूव कर रही है, ऐसे ऐसे करके मूव हो रही है, तो हमें ऐसा लगता है कि इस तरह के प्राइस एक्शंस बनते ही नहीं। अब हमें इस तरह के प्राइस एक्शन ट्रेड करने पड़ेंगे जो ऊपर बने हुए हैं। तो हम इन्हें कैसे ट्रेड करेंगे? चलिए काम करते हैं, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन लगा लेते हैं, यहाँ से प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया, वापस से रिट्रेस होने के लिए ऊपर की तरफ गई, चलो बाई कर लेते हैं। यहाँ से बाई करो, एसएल चला गया, यहाँ से एसएल चला गया, वापस देखो प्राइस आपका नीचे की तरफ आ गया। अच्छा, अब की बार जब ये ऊपर की तरफ जाएगा ना तब हम इसको बाई कर लेंगे। इस बार क्या हुआ कि ये वहां तक गया ही नहीं, यहीं से रिट्रेस होकर के नीचे की तरफ गिर गया, है ना। ये हम लोग कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं इसको। यहाँ पर अब बना दो सपोर्ट, सपोर्ट इसने ब्रेक किया, वापस से देखिए आपका इसने क्या किया, एसएल ले लिया और वापस प्राइस आपका नीचे की तरफ आ गया। ऐसे ही होता है। हमें क्या चाहिए, जब मार्केट इस तरह से रिएक्ट कर रही तो हमें ट्रेड ही नहीं करना है, हमें चाहिए बिल्कुल सिंपल मूव, बिल्कुल सिंपल मूव। ये हमारे पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर डिपेंड करता है, मार्केट को हम किस नजरिए से देख रहे हैं। तो हमें बिल्कुल सिंपल, जब इस तरह के प्राइस एक्शंस मूव करेंगे ना, हमें बस तभी ट्रेड करना है, अदरवाइज हम ट्रेड करेंगे ही नहीं। तो कोशिश करो एक मास्टर पॉइंट ऑफ व्यू जो होगा आपका मार्केट को देखने का वो इस तरह का होगा। हमें इस तरह के प्राइस एक्शंस अपने फाइंड करने, कोई भी स्टॉक हो, कोई भी स्टॉक, टाइम फ्रेम आप चाहो तो five minute, fifteen minute, thirty minute, one hour, three hour, four hour, five hour, कुछ भी लगाओ, बट फिक्स करो उसको। आपको लगता है कि इन सभी टाइम फ्रेम्स जितने भी हमने नाम दिए हैं या जो भी आपके दिमाग में इस वक्त आए हैं उसमें से आप जिस पर सबसे ज्यादा कंफर्टेबल हो, हमारे लिए सबसे ज्यादा कंफर्टेबल क्या वन आवर टाइम फ्रेम, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि वन आवर टाइम फ्रेम पर ये लाइंस बहुत अच्छा काम करती है, बहुत अच्छा सपोर्ट है, रेजिस्टेंस में बना करके दे देती, तो हमारे लिए ये लाइंस बड़ी जरूरी है। तो यहाँ पर देखिए हुआ क्या कि हमें मिला एक पूरा का पूरा सपोर्ट एरिया। अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं वो है proper support, supply and demand. Supply and demand को सप्लाई समझेंगे हम लोग अभी। दूसरा होता है drop base drop, rally base drop, drop base drop, rally base drop.
यहाँ पर वॉल्यूम्स के कुछ स्ट्रक्चर्स होंगे, तो supply and demand, rally base rally, drop base rally and volume, इन तीन चीजों को अभी हम समझेंगे। और कंक्लूजन में लास्ट में फिर इन सारी रीडिंग्स के बाद में हमारे लिए एंट्री एक्चुअली बनती कहाँ पर है, किस जगह पर हमें एंट्री लेना सबसे ज्यादा सेफ रहेगा, इस चीज को हम सबसे पहले तो ये होता क्या है कर लीजिए, आप रिकॉर्ड अगर करना चाह रहे हो तो कर लो, लेकिन अदरवाइज हो सकता है कल से पब्लिश भी करेंगे कुछ हिस्सा इसका आज का। चलिए आप रिक्वेस्ट में दीजिएगा कोई भी। देखिए सप्लाई और डिमांड, सबसे पहले तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, सप्लाई और डिमांड भूल जाते हैं। सप्लाई होता है क्या है, अभी हमने बताया ना 45 जैसे लोग हैं ना, हो सकता है 30 लोग तो याद रख लें, उन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो, लेकिन 10-15 लोग ऐसे होंगे कि जो भूल जाएंगे। सप्लाई कई बार होता है कि सप्लाई नीचे ड्रॉ हो जाती है, सप्लाई को ड्रॉ कर देते हैं इस तरह से, ये सप्लाई हो जाएगी और ये डिमांड और ये सब सही है। लेकिन टेक्निकली अगर हम लोग आएंगे तो ये डिमांड नहीं है, इसको कैसे याद कैसे रखें, याद करने का सबसे सिंपल फंडा क्या है। देखिए डिमांड होती है ना, किसी भी चीज की डिमांड है, अगर आपको कोई चीज चाहिए, उसकी जरूरत है, तो क्या होता है, उसका डिमांड अगर ज्यादा है, किसी भी चीज की डिमांड अगर ज्यादा है तो उसकी वैल्यू बढ़ती है ऊपर की तरफ। ऐसा नहीं है कि किसी चीज की डिमांड आपके पास है, वह बहुत सारा, बहुत सारी डिमांड आपके पास आई किसी भी एक चीज की, किसी भी प्रोडक्ट की, तो उसकी वैल्यू क्या नीचे की तरफ गिरेगी? आपके पास डिमांड आई, वैल्यू नीचे गिरेगी। अगर डिमांड है तो डिमांड है तो फिर तो प्राइस ऊपर जाएगा ना हमारा, तो डिमांड आपका ऊपर कैसे हुआ? डिमांड हमेशा नीचे की तरफ और सप्लाई को हम लोग अप साइड की तरफ और डिमांड। <clears throat> अच्छा, जोन्स का क्या मतलब होता है? जनरली यहां पर हम लोग 0.2% का एक 0.1, 0.0.3, 2, 0. ये एक नियम चलता है, 0.3% टू 0.5%। यहाँ पर हम लोग एक जोन रेडी करते हैं, एक पूरा जोन बनता है। ये जोन क्या बोलता है, एक तो देखिए तरीका होता है कि हमने कोई रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ कर दी। अच्छा ये लाइन होती है, ये एक सिंगल लाइन होगी और पर्टिकुलर इसका एक एरिया होता है, एक इसका प्राइस होता है हंड्रेड रुपीज, तो मतलब हंड्रेड रुपीज, हंड्रेड रुपीज पर ही उसका लाइन होगा। जैसे वीकली कैंडल्स पर आ जाओ तो वीकली कैंडल्स के हाई पर ही हमारा रेजिस्टेंस है, वो उसका फिक्स्ड प्राइस होगा। लेकिन सप्लाई के अंदर ऐसा रहता है कि यहाँ पर कोई फिक्स्ड प्राइस नहीं रहेगा, हम लोग दो प्राइस के बीच की पूरी एक रेंज निकाल लेते हैं, सप्लाई रेंज। अब इन सप्लाई रेंजेस के कुछ नियम होते हैं, नियम इन द सेंस जहां 0.3 से 0.5% की ही रेंज होगी अगर हम लोग इंट्राडे के लिए ड्रॉ कर रहे हैं। दूसरी चीज, टू टाइम, दो बार से ज्यादा प्राइस उस एरिया पर रिएक्ट किया हुआ, मेरे जो सप्लाई जोन है इसके बाद में प्राइस हमारा कई दो बार से ज्यादा बार उसको टच किया हुआ हो। सप्लाईज के अपने कुछ नियम होते हैं। तीसरा जो पॉइंट है, इसमें आपने देखा होगा कि प्राइस यहाँ पर कहीं एक मूव दिखाने के बाद में उसने अप साइड की तरफ एक विक बना दी। अब इसके कई सारे एग्जाम्पल आपको दिखाई पड़ेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल दिखाई पड़ेंगे। प्राइस ने ऊपर की तरफ विक बना दी, यहाँ पर जाकर के क्लोजिंग कर दी, या इस एक जगह पर इसने क्लोजिंग कर दी। आप याद रखना हमेशा, हम लोग जब भी किसी सप्लाई या फिर डिमांड एरिया को ड्रॉ करेंगे ना, तो सप्लाई जोन के ऊपर कभी भी आपको हायर हाई नहीं चाहिए। अगर ऐसा होता है तो आप समझ लो कि आपने जो सप्लाई जोन ड्रॉ किया है विच इज रॉन्ग, वो गलत। हम उसको कैरी ऑन नहीं करेंगे आगे की तरफ। हायर हाई नहीं होना चाहिए। 0.3% का एक पूरा गैप बनता है, जोन बनता है, more than 2 times of touch हमें चाहिए होगा और हायर हाईज हमें चाहिए, सॉरी हायर हाईज नहीं चाहिए। हम जब भी कोई भी जोन आप ड्रॉ करो ना, जोन के ऊपर हमें हायर हाईज नहीं चाहिए कि प्राइस इस तरह का मूव ना करे। मत कीजिए भी, कोई हैंड राइज मत कीजिए, हम एक फ्लो में हैं, हमें अपनी बात पूरी कंप्लीट कर लेने दीजिए। बोलिए जो है, बोलिए जल्दी बोलिए।
सर क्वेश्चन इसलिए हम यहाँ पूछे, इन केस कभी कभी कैसा होता है विक बनाता है और नीचे आ जाता है, तो हम उसको कंसिडर करेंगे या फिर वो जोन ब्रेकआउट हो गया?
Zero more than 2 times of touch higher high नहीं चाहिए। वॉल्यूम्स के अंदर हम लोग एक चीज देखते हैं, ये जो स्पाइक होती है, जो भी कैंडल मान लीजिए आपका इस रेंज के बाहर ड्रॉ हो रही है, सप्लाई जोन के बाहर अगर कोई कैंडल ड्रॉ कर रही बन रही, तो उसमें आप जनरली देखोगे कि ये जो स्पाइक्स बनती है ना, ये बहुत अच्छा एक रोल प्ले करती है। यहाँ पर प्राइस आपका टच हो रहा है या मूव हो रहा है, उसमें अगर वॉल्यूम्स आप ओपन कर लो और देखो कि नहीं यहाँ पर वॉल्यूम्स भी हमारी कोई स्पाइक क्रिएट कर रही है, तो समझ लो कि ठीक है, ये पॉजिटिव साइंस होते हैं किसी भी एक सप्लाई डिमांड सप्लाई जोन को ड्रॉ करने के बाद में। ऐसा ही नहीं है कि बस मन हुआ हमने कर लिया ड्रॉ। आप इसमें ये कुछ रूल्स ऐड कर दो, आप देखोगे कि आपके सप्लाई जोन्स इन 3-4 नियम की वजह से बड़े स्ट्रांग हो जाएंगे, बहुत स्ट्रांग होंगे। आप उसके ऊपर एक तरह से होता है ना कि हमने ड्रॉ तो कर लिया, अभी कॉन्फिडेंस नहीं है करें क्या, आप इस तरह से ड्रॉ करो, आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो जाएगा और कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रोल प्ले करता है आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज करने में। इसके बाद में ये सारी चीजें हो गई। अच्छा, लोअर टाइम फ्रेम की अपनी कुछ फॉर्मेशंस होंगी, लोअर टाइम फ्रेम की कुछ फॉर्मेशंस होंगी, वो धीरे धीरे करके पता चलेंगे आपको। ये जो लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशंस है ना, अगर इनके पास में, अपने जोन के पास में हमें हमारे लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशंस भी दिख गए तो वो और अच्छा कंफर्मेशन होता है हमारे सप्लाई जोन के पास में सप्लाईज को कंफर्म करने का इस एक जगह पर, ठीक है ना। 1 2 3 5 नियम है और ये बहुत जरूरी है, उन्हें आप नोट कर लो, आप है ना, नोट करके इन्हें रख लीजिए। सप्लाई के बाद में ये है मेरा, जो चीजें हमने ऊपर लिखी लिख रखी है सारी की सारी सेम यहाँ पर भी अप्लाई हो जाएंगी, बिल्कुल vice versa, same vice versa नहीं, जस्ट कॉपी। 0.33% से लेकर के 0.5% का एक जोन हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। More than 2 times of touch चाहिए हमें। कोई भी इस जगह पर हमें, जैसे अप साइड की तरफ हमने लिखा है हायर हाई, तो नीचे की दिशा में हमें चाहिए, हमें नहीं चाहिए। अगर ये फॉर्मेशन आपकी बन रही होती है लोअर लो फॉर्मेशन, गड़बड़ है, लोअर लो नहीं चाहिए। अगर कोई भी आपको स्पाइक दिखती है तो उसको कंसीडर कर लो। लोअर टाइम फ्रेम की कुछ फॉर्मेशंस होंगी, अगर वो फॉर्मेशंस भी हमें यहाँ पर दिख रही हैं तो ये और भी ज्यादा एक पॉजिटिव साइन होगा सप्लाई एंड डिमांड को कंफर्म करने का, ठीक है ना। तो इस तरह से हमें एक सप्लाई मिल जाएगा, एक डिमांड जोन मिल जाएगा। इसके बाद में आपके आते हैं कुछ, अच्छा ये प्राइस स्ट्रक्चर्स क्या है, आपको कुछ बेसिक नेचर हम बताते हैं। ये बेसिक नेचर क्या होता है असल में, एक होता है सर्वाइव करना। हमें नहीं मालूम है किसी भी तरह की एक नॉर्मल सिचुएशन से हट करके अगर कोई सिचुएशन मेरे पास आती है तो उससे हमें बाहर कैसे निकलना है। मान लीजिए हम आपको कहीं पर ऐसी सुनसान जगह पर डाल देते हैं जहाँ पर सर्वाइव करने के चांसेस बहुत कम, तो हम लोग वहां पर किस तरह से सर्वाइव करेंगे। एक बंदा वहां पर आपके पास ऐसा है, एक पर्सन ऐसा है जो कि एक्चुअली वहां पर 10 साल से और अभी आपको गए सिर्फ 10 मिनट हुए, तो आप बहुत हद तक उससे ये जानने की कोशिश करोगे कि इधर सर्वाइव करने की क्या क्या तरीके क्या क्या हैं, कैसे हम सर्वाइव कर सकते हैं। अगर सर्वाइव करना है तो, नहीं करना तो, तो फिर स्किप कर दो आप, हमें नहीं करना, हटाओ। अगर करना है तो फिर तरीके क्या क्या हैं उसके, तो कोशिश करो उससे पता चले, क्योंकि वो भी उसी कंडीशन में है जिस कंडीशन में इस वक्त, जिस कंडीशन में अभी आप उसी कंडीशन में वो दस साल पहले था। तो कुछ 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 वो हिंट्स बताएगा। अपने चारों तरफ देखो, यहाँ पर आपके यूज करने की चीजें ये हैं, यहाँ पर यूज करने की चीजें ये हैं। कुछ जिस जगह पर हम लोग हैं तो वहाँ का बेसिक नेचर ये होता है। अगर हम लोग बताई हुई कंडीशन पर, उसकी बताई हुई कंडीशन पर अगर काम करेंगे तो हमारे सर्वाइव करने के चांसेस ज्यादा हो। अब अगर हमने आपसे कहा कि देखिए कुछ एक बेसिक प्राइस का एक बेसिक नेचर होता है, प्राइस का एक बेसिक नेचर होता है, तो वो क्या है, क्या इसके ऊपर गौर किया, ये बेसिक नेचर क्या हो सकते हैं हमारे। Basic nature in the sense कि प्राइस आपका आपके एक जोन तक गया, अच्छा यहीं पर ये मूव कर रहा है बार बार, तो मूव कर रहा है, इसका क्या क्या मतलब हुआ है, क्या है, यहीं पर डिफरेंस आता है। इस डिफरेंस को हम लोग एक तरह से बोल सकते हैं एक्सपीरियंस। <clears throat> हो सकता है आप वो चीज यहाँ पर ना देख पा रहे हो जो कि अभी हमने कोशिश की है आपको दिखाने की, या जो हम देख पा रहे हो वो आप ना देख पा रहे हो। यहाँ पर लाइंस के पास के जो हाइज हैं, हाइज है हमारे, हमारे हाइज, ये हाइज एक्चुअली ब्रेक नहीं हो रहा है। प्राइस कैसे भी करके again and again up side की तरफ जाने की ट्राई तो कर रहा है, लेकिन वहां से फिर से नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर से ट्राई मार रहा है, फिर से प्राइस आपका नीचे की तरफ गिर रहा है, अगेन देखिए ट्राई कर रहा है और ये फिर से डाउन साइड की तरफ आ रहा है। ये ये हो रहा है ना, ये बेसिक नेचर है। जब जब प्राइस आपका रेजिस्टेंस एरिया एक एक्सट्रीम लेवल पर ब्रेक करता है, जब जब प्राइस आपका रेजिस्टेंस एरिया एक एक्सट्रीम लेवल पर ब्रेकआउट करेगा, तब तब आपको एक बड़ा मूव मिलेगा। जैसे कि यहां पर देखिए, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट और ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट। हमें इतना पेशेंस रखना है, हमें इतना पेशेंस रखना है कि जब प्राइस हमारा अपने इंटरनल स्ट्रक्चर्स फॉर्म कर रहा हो तो वो चीज हमें समझ में आनी चाहिए कि नहीं अभी चांस नहीं है, अभी मौका नहीं है कोई भी बड़ा हाथ मारने का। प्राइस को अपना एक्सट्रीम टच करने दो एक बार, जो उसका एक्सट्रीम एरिया है उसे टच कर। एक्चुअली होता क्या है कि यहाँ पर स्टॉप लॉसेस रखे जाते हैं। ये जो पॉइंट बड़ी क्वांटिटी में आप देखोगे कि जो स्टॉप लॉसेस है वो इस जगह पर रखे जाते हैं। अगर हम लोग यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो बहुत हद तक चांसेस है कि आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए। स्टॉप लॉस हिट होने के बाद में मार्केट फिर से आपका, ये बेसिक नेचर है, याद रखिएगा। हमें यहाँ पर तय ये करना है कि जब भी यहाँ पर एक बेसिक नेचर बन रहा होता है, बेसिक प्राइस एक्शन बन रहा होता है, तो बेसिक प्राइस एक्शन एक्चुअली है क्या, हमें उसे बहुत ध्यान से, बहुत गौर से देखना होगा। दोनों लोग सेम चार्ट को देख रहे हैं, दोनों ही लोग देख रहे हैं डॉक्टर रेड्डी को, लेकिन हमें जो चीज दिखाई पड़ रही हो सकता है वो आपको दिखाई ना पड़े। प्रयास करिए उस हर चीज को देखने की जो कि आपके विन पॉसिबिलिटीज को इंक्रीज करे, आपके प्रॉफिट करने के चांसेस को बढ़ाए, उस चीज को देखने का ट्राई कीजिए। तो जितना हो सके चार्ट को जूम करो, जितना हो सके चार्ट को देर तक देखो, जितना हो सके चार्ट में एक स्टेबलाइज मूवमेंट फाइंड करने की कोशिश करो, चाहे वो सप्लाई हो चाहे डिमांड एरिया हो। नहीं आपको एक रेजिस्टेंस मिल रहा है ना, उसके अंदर एक एक अपना एक सप्लाई जोन डिफाइन करो और वहां पर देखो कि अपने एक्सट्रीम पर जो प्राइस, उसका एक्सट्रीम क्या है एक्चुअली, क्योंकि सभी प्राइस एक्शंस के अपने एक एक्सट्रीम होते हैं और वो जो एक्सट्रीम होंगे वो मेरे वो एक्सट्रीम फिक्स्ड होते हैं, कभी भी चेंज नहीं होंगे। ये वाले जो मूवमेंट्स हैं जिस पर कि हमें दिखाई पड़ रहा है कि प्राइस ने यहाँ पर तो एक छोटा मूव दिखाया, बट यहाँ पर टच करते इसके अंदर मूव आया बड़ा, और फिर से देखिए छोटे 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 मूव आए। अगेन देखिए प्राइस ने अपने एक एक्सट्रीम टच किया और यहाँ से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर गया। इनसे सबसे समझ में क्या है, अच्छा ये जो भी चीज़ अभी हमने बताई एक्सट्रीम और ये बेसिक नेचर और ये फलाना ढिमकाना, ये सब क्या है, हमेशा याद रख, कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हम लोग जो भी अपना होमवर्क कर रहे होते हैं ना, हमने कहा कि टाइप ऑफ वेरिएशंस होते हैं मार्केट के अंदर, हम कैसे भी करके अपना होमवर्क बहुत स्ट्रांगली कंप्लीट करें। एक ट्रेड एग्जीक्यूशन से पहले, ट्रेड एग्जीक्यूशन से पहले जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके ओवर एनालिसिस नहीं करनी है, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके उस चार्ट को अपने लिए हमें कंफर्टेबल बनाना। ऐसा ना हो लाइव मार्केट में एंटर करते ही फिर अब हमारे अंदर हवाइयां उड़ने लगे। इसलिए हम लोग इन छोटे छोटे टूल्स की मदद और इस बेसिक नेचर से प्राइस को समझने का ट्राई करते हैं, बेसिक नेचर से प्राइस को समझने की कोशिश करते हैं। ये ये प्राइस एक्शंस ना ये मेरे लिए बेसिक है, ये आपके लिए बेसिक नहीं है। ये बेसिक नेचर ये मेरे लिए बेसिक नेचर्स है, ये आपके लिए नए हैं अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो, क्योंकि हमें मालूम है wait wait execute wait wait execute, ये मेरे लिए नए है, सॉरी मेरे लिए नए नहीं ना तो हमने ट्रेड किया है कल, ना तो हमने ट्रेड किया था परसों, और ना ही उससे पहले। हमें समझ में नहीं आ रहा था हमें करना क्या है, हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई था ही नहीं। अभी निफ्टी को देखिएगा, निफ्टी देख करके हम आपको एक एक चीज एक्सप्लेन कर देंगे, क्योंकि पिछले तीन दिन हमने ट्रेड किया ही क्यों नहीं, क्यों ट्रेड नहीं किया, समझ में आएगा। ये मेरा अपना प्रोस्पेक्टिव है, मेरा अपना व्यू है, आप लोगों ने ट्रेड किया होगा, हमें नहीं समझ में आया, हमारे लिए वो मार्केट कंफर्टेबल नहीं थी। ये जितने भी हमने नियम लिखे हुए हैं ना, अब ये धीरे धीरे से हम आपको थोड़ी सी इसका एक दो एग्जांपल आपको दिखाएंगे। प्राइस में इन चीज का ध्यान रख जब भी आप ट्रेड करने जाओ और जब भी कोई सप्लाई आप ड्रॉ करो, जब भी कोई सप्लाई आप फाइंड करो, तो वहां पर इन बेसिक नेचर से ये डिफाइन करने की कोशिश करना कि ये कितनी कारगर है। क्योंकि ऐसा नहीं है मार्केट जैसे ही जोन के अंदर आई आपने सोचा अरे वाह चलो कर लेते, जोन तो इतना बड़ा बन गया। इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये होता है कि जोन के अंदर ये जो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का इतना बड़ा जो गैप बनता है ना, इसके अंदर एग्जीक्यूशन हम कहाँ पे करें, परफेक्ट एरिया कहाँ पर होगा, एंट्री कहाँ पर। तो जो एक्सट्रीम पॉइंट्स होते हैं ना प्राइस का, हमेशा कई बार होगा ना कि जो एक दो, जरूरी नहीं कि तीन बार में पहुंच पहुंच ही जाए वहां पर, हो सकता है ऐसे ऐसे करे, अचानक लगे कि नहीं प्राइस कहता हूँ तो मूव आ गया। और ये स्पाइक भी आप देखोगे वॉल्यूम्स की भयंकर स्पाइक आती है, और ये रेजिस्टेंस पर बहुत मुश्किल होता है किसी रेजिस्टेंस से प्राइस को शॉर्ट कर देना, क्योंकि रेजिस्टेंस पर होते ही प्राइस दिखाता है अप ट्रेंड, हमें लगता है कि प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा, बाई कर लो आप, वहीं से तो गिरेगा, यही तो मजा आता है। जरूरी थोड़ी ना है कि ये आपका जो डिमांड एरिया इसको तोड़ करके मार्केट नीचे की तरफ चले जाए, ऊपर से नीचे की तरफ मार्केट आई, ये रैली है, इसने बनाया एक बेस, अब इस बेस के बाद में वापस रैली करेगी, ड्रॉप हो जाएगी नीचे की तरफ, है ना। ये बेसिक नेचर्स होते हैं, ये बेसिक नेचर है, ये बेसिक नेचर्स है, ये वाले नेचर, इनको देखो, इनको समझो। अभी तक हमने आपको बताया सप्लाई के बारे में, थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग करेंगे डिमांड्स के बारे में। प्राइस एक्शंस will be same. Change क्या होगा? कुछ चीजें हैं जो कि चेंज हो जाती है। सप्लाई को देखने का तरीका एंड डिमांड को देखने का तरीका ये चेंज होता है। देखिए पूरी जो लड़ाई है यहाँ पर बाइंग और सेलिंग, बायर जीता तो अप साइड में प्राइस, सेलर जीता तो सेल साइड, सिंपल सी चीज। अच्छा बायर क्या, बायर जब ये सोचता है कि हमें किसी भी स्क्रिप्ट को उठाना है अप साइड की तरफ या माल में उठाना है, उसका प्राइस ऊपर की तरफ उठाना है, तो उसके अंदर जो साइकोलॉजिकल गेम चल रहा होगा, वो जिस तरह से आपको ट्रैप करने की कोशिश कर रहा होगा, वो सारी चीजें हम प्राइस एक्शन में कहाँ पर कितनी क्वांटिटी कितने बजे उसने लगाई ना, ये समझ में आ जाता है। वॉल्यूम समझ बता देते कितने बजे कितनी क्वांटिटी है, समझ में आ जाता है। तो दोनों का, चाहे वो बायर्स हो चाहे सेलर्स हो, उनकी साइकोलॉजी सेम ही चलती है। सेम इन द सेंस ये उसको ड्रॉप करना चाह रहा है और वो इसको ड्रॉप, तो दोनों ही लोग एक दूसरे को गिराने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मेरा पैसा आपकी जेब में और आपका पैसा मेरी जेब में। यहाँ पर पैसा कहीं बाहर से आसमान से नहीं आया। जो जितना समझदार निकला वो बन गया, जो डरपोक निकला वो तीन दिन, तीन तीन चार चार दिन ट्रेड नहीं करेगा। आप इसको डरपोक कहो या फिर कहो कि ठीक है उसने एक प्रोटेक्शन लिया कि नहीं हमें समझ में नहीं आ रहा, हम नहीं करेंगे, तो हमने नहीं किया। अब डिमांड्स में चीजें चेंज, क्या चेंज होता है देखो, जैसे जो मूव्स हैं डाउन साइड के जो डिमांड्स वगैरह आप देखोगे, सिंपल सी चीज है, 0.3% से 0.3% टू 0. पॉइंट, ये इतने रहेगा, ये गैप इतने। इसके बाद में <clears throat> जो आपकी डिमांड एरिया है ना, यहाँ पर हमें चाहिए थ्री टाइम, सिर्फ ये एक चेंज हम लोग कर देते हैं। जब भी किसी डिमांड एरिया को ड्रॉ करते हैं, आपने एक चीज देखी होगी मार्केट के अंदर, जब सेलिंग होती है तो वो ज्यादा होती है, सेलिंग बहुत स्पीड से होगी, और जब प्राइस अप साइड की तरफ जाता है तो वो धीमे धीमे जाता है। ये चीज आपने मार्केट में देखी। प्राइस जब आपका अप साइड की तरफ जाएगा, छोटी छोटी कैंडल बनाएगा, छोटी छोटी कैंडल का मतलब प्राइस जब अप साइड की तरफ जाता है ना तो वो कम कम कैंडल्स बनाता है, और जब नीचे गिरता है तो वो ज्यादा स्पीड से नीचे की तरफ, कंपेरेटिवली जो कैंडल्स बनती है वो कम कैंडल्स फॉर्म होती है। अच्छा, यहीं पर एक चीज होती है कि जब कोई भी प्राइस आपका सपोर्ट पर, जैसे ही सपोर्ट पर होगा ना, वो सपोर्ट जितना ही स्ट्रांग हमें दिखाई पड़ेगा, ये सपोर्ट जितना स्ट्रांग होगा उतना ही हमारे लिए बेनिफिशियल होगा, जितना सपोर्ट स्ट्रांग उतना हमारे लिए बेनिफिट होगा। अगर रेजिस्टेंस मेरा एक बार कमजोर मिल रहा है हमको, या दो बार से ज्यादा के मूवमेंट उसके अंदर देख रहे हैं, तो ठीक है हम उसको कंसीडर करते हैं, या जो सप्लाई एरिया है हमारा। लेकिन डिमांड में हम ये देखते हैं कि उतना ईजी वे में हम लोग अपनी सप्लाईज को नहीं देखेंगे जितना हम फिर हम लोग डिमांड्स को देखते हैं। डिमांड तीन बार का नहीं, दो बार का नहीं, हम जितना ज्यादा हो सके, हमने यहाँ पर तीन लिख दिया है, चार पांच छह सात, जितनी बार हो सके उतनी, जितना स्ट्रांग होगा ना उतना ही हमारे लिए बेनिफिशियल होगा वो। और जैसे ही डिमांड टूटे ना डाउन साइड की तरफ, यहाँ पर बहुत ज्यादा एक इफेक्ट गिरता है। अभी हमने बताया ना उस चीज दो तीन बार भी, तो दो तीन बार हमने उस चीज को रिपीट किया कि सेलिंग जब भी आप देखोगे एक बड़ी सेलिंग आती है, सेलिंग जब होगी बड़ी सेलिंग होगी, बाइंग कमजोर होती है, इसलिए डिमांड हमें स्ट्रांग चाहिए क्योंकि हमें फिर उसके अंदर रिस्क लेना है। और बड़ी रैली आपको तभी देखने को मिलेगी जब हमारा जो सप्लाई डिमांड एरिया ना वो ज्यादा हैवी क्वांटिटी में या ज्यादा हैवी वॉल्यूम के साथ में फॉर्म हुआ होगा। तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग एरिया वॉल्यूम्स अपने अंदर बहुत समेटता है, जो ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिमांड एरिया होगा ना, वो वॉल्यूम्स बहुत लेगा अपने अंदर। इस वजह से वो यूं ही ब्रेक नहीं हो जाएगा कि बस प्राइस डाउन साइड की तरफ गया और उसने फटाक से ब्रेक कर दिया, तुरंत ब्रेक किया, नहीं, प्राइस को थोड़ा सा मूव होना। अगर ज्यादा स्ट्रॉन्ग एरिया है तो वो वेट करता है, फिर से हो सकता है ये अपसाइड की तरफ चला जाए। अब हो गया, अब ये तीन बार आया नीचे, अगर इसने एक भी बार मूव दिखा दिया ना तो आप ये समझ लीजिए कि नीचे की तरफ आ जाएगा। तो इसलिए कमजोर नहीं, हमें चाहिए सप्लाई से ज्यादा स्ट्रांग हमें डिमांड एरिया चाहिए होता है। तो इसके अंदर सिर्फ यही एक नियम है जिसको कि हम लोग चेंज कर सकते हैं, बाकी लोअर लोस चाहिए नहीं, स्पाइक्स होंगी बिल्कुल वैसी की वैसी ही, और लोअर टाइम फ्रेम की जो फॉर्मेशन है this, this will be same, कोई इसके अंदर हम लोग चेंजेस नहीं करेंगे। तो ये सप्लाई और डिमांड के कुछ नियम है। एक चीज हम आपको और बताते हैं, जैसे बेसिकली ये एक वेरिएशन होता है हमारा सप्लाई एंड डिमांड, इसको हम लोग विद वॉल्यूम देखते हैं। विद वॉल्यूम जाएगा ये ड्रॉप बेस्ड ड्रॉप। अच्छा, ये ड्रॉप बेस्ड ड्रॉप क्या होता है? ड्रॉप इन द सेंस कोई भी एक चीज, कोई भी प्राइस मान लीजिए, प्राइस है ये ड्रॉप हो रहा है, इसके बाद में इसे एक बेस मिला, बेस इन द सेंस कि वहां पर मार्केट हमारी थोड़ी सी डाउन, अ, रुकी, यहाँ के बाद से इस तरह से मार्केट ने यहाँ पर ये होता है ड्रॉप, ये बना बेस, ये बना ड्रॉप बेस, इसका एक अपोजिट मूव होता है रैली अपसाइड की तरफ base, after that rally base, फिर आता है हमारा। अच्छा, ये जो चीजें हैं ये वाले प्राइस एक्शन अपने कॉन्टिन्यूएशंस में होते हैं, ये वाले, अ, जो प्राइस एक्शन है ड्रॉप और ड्रॉप, ये, अ, कॉन्टिन्यूएशन में है, रैली और rally, drop base drop, rally base, uh, rally base rally और drop base rally, drop base rally और रैली बेस ड्रॉप, ये दो पॉइंट अभी इसी के साथ साथ ही है। अच्छा, इसमें वॉल्यूम का कैसा क्या रहता है, सारी बातें नोट करते जाइएगा और ध्यान रखिएगा उसको। अभी हमने आपसे बताया था कि प्राइस जब अपने सपोर्ट पॉइंट्स पर आता है तो अपने अंदर बहुत सारी वॉल्यूम्स, अ, कोशिश करता है जमा करने की, चाहे वो सपोर्ट चाहे रेस्ट। सेलिंग, अ, बेस पर हम लोग, अ, दो बार से ज़्यादा, तीन बार से ज़्यादा के टच मूव इसलिए देखते हैं ताकि हमें सपोर्ट पर स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़े। सपोर्ट स्ट्रॉन्ग का मतलब ये होता है कि वहां पर वॉल्यूम्स ज़्यादा होंगी, वॉल्यूम्स रुकेंगी, क्योंकि किसी भी एक रैली के दौरान, किसी भी एक रैली के दौरान, चाहे वो, वो, अ, अप साइड की तरफ हो, ब्रेकआउट करके अगेन वो अप साइड की तरफ जाए, उस रैली के दौरान उसके अंदर बहुत सारी वॉल्यूम्स आपकी जनरेट हो, जनरेट होने की वजह से बहुत सारा फिर आपका, अब इस प्रेशर में क्या होता है आप देखोगे कि अप से डाउन साइड की तरफ जो वॉल्यूम्स आई हैं, ये वाला जो मूव हुआ है यहाँ पर वॉल्यूम्स आपको ज्यादा दिखाई, इस तरह से करते हुए आपको वॉल्यूम्स ज्यादा दिखाई पड़ेंगे, चाहे वो ड्रॉप हो चाहे रैली हो, सभी वॉल्यूम्स ज्यादा दिखाई पड़ेंगी। और ये वाला जो एरिया फंसता है हमारा, जो साइडवे है, इस साइडवे एरिया के अंदर वॉल्यूम बहुत, ब-, ब-, उस तरह से आप देखिएगा कि जो साइडवे का जो एरिया है ना, यहाँ पर वॉल्यूम्स आपकी लेस हो जाएंगी। अच्छा, ये देखना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ड्राइंग हम कर रहे हैं तो ड्राइंग में तो बड़ा, आप जब देखने जाओगे ना तो बड़ा मुश्किल लगेगा, ये दिखाई नहीं पड़ेंगे। अभी हमने एक शब्द यूज किया था बेसिक नेचर, ये बेसिक नेचर है कुछ प्राइस का, ये देखना पड़ेगा। देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि फिर हमारे ट्रेड को ये चीजें बहुत ईजी वे में कन्वर्ट करती है, बहुत ईजी बनाती है। ड्रॉप हो ना, अब बेस में आपको दिखेगा कि वॉल्यूम्स, और जैसे ही प्राइस आपका अगेन इसने डाउन साइड का मूव दिखाना शुरू किया, फिर से यहाँ पर आप देखोगे कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने लगे। ये वाला जो जोन बनता है ना, इसका क्या यूज है, जब प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आए ना, जब आपका प्राइस डाउन साइड की तरफ आए, कभी भी उसके पीछे मत भागो। गाड़ी चल रही है और आप बस दौड़ते जा रहे हो, दौड़ के पकड़ रहे हो उसको, भागने दो, जाने दो उसको जहां जा रही है। कोशिश करो जहां पर प्राइस आपका रुके है कोशिश करो जहां पर आपका प्राइस रुके, जहां पर गाड़ी रुके वहां पर आप ये जो ड्राई वॉल्यूम्स होती है हमारी, ड्राई वॉल्यूम्स क्या करती है हमारी, ड्राई वॉल्यूम्स एक तरह का इंडिकेशंस होती है कि प्राइस में कुछ बड़ा होने वाला, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम्स कम हो गई। जब भी वॉल्यूम्स कम हो जाए, आप ये वाला अपना स्ट्रक्चर देखो कि क्या ऐसा तो नहीं हुआ है प्राइस ने कोई रैली दिखाई हो और रैली के बाद में मार्केट आपकी साइडवे पड़ी हो। साइडवे मार्केट मार्केट के बाद में यहाँ पर बहुत जरूरी होता है कि वॉल्यूम्स के फिर आपको ब्रेकआउट दिखाई पड़े, छह वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाई पड़ते हैं। और जब आपके वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो, जब आपके वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो, आप समझ लो कि यहाँ पर गेम होने वाला है। प्रोबेबिलिटीज बढ़, देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं है कि जैसे वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट हो फटाक से आपने एक हज़ार क्वांटिटी मार दी, अब तो इसको ड्रॉप हो जाना है। एक बेस बना लिया, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, उसने ड्रॉप बना लिया। क्योंकि हमने कुछ लिखा हुआ था, आपको लिखा था ना कि ये सारी फॉर्मेशंस धीरे धीरे कर धीरे धीरे करके हम बताएंगे। इन फॉर्मेशंस का बड़ा यूज हो। वो जो एंट्री का एक तरीका है ना, ले कहाँ पर एक परफेक्ट एंट्री, ये परफेक्ट एंट्री के पीछे का क्या रीजन है, क्यों, क्या, किस तरह से, जैसे मान लीजिए हमें परफेक्ट एंट्री भी लेनी है, कहाँ पर लेंगे हम एंट्री, यहाँ पर रिजेक्शंस बन रहे होते हैं ना, यहाँ पर फिर हम लोग अपनी एंट्रीज कहाँ पर लें, किस तरह से डिफाइन करें कि जो हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस हमें मिल गए। चलिए अब यहाँ पर एंट्रीज के मेथड्स क्या हो सकते, एंट्रीज लेने के तरीके हमारे क्या, जैसे एक रैली हुई, रैली के बाद में थोड़ा सा मार्केट आपकी साइड, जिसको टेक्निकल लैंग्वेज में हम लोग बोल सकते हैं कि एक तरह का वो बेस। अब इस बेस के बाद में क्या होता, या तो रैली के बाद में मार्केट हमारी ड्रॉप हो जाए, या तो रैली के बाद में अपनी उस रैली को ये कंटिन्यू करें। कंटिन्यूएशंस में मार्केट के जो मूव्स होंगे वो आपको बड़े मिलेंगे। बड़े मूव्स के पीछे का रीजन या फिर ये कह सकते हैं कि जितनी देर तक मार्केट यहाँ पर आपका बेस बना करके रखेगा, जितनी देर तक बेस बनाएगा उतनी ही ज्यादा वॉल्यूम वॉल्यूम्स आएंगी कम मात्रा में। ज्यादा देर होने की वजह से यहाँ पर जो प्रेशर ऑफ वॉल्यूम्स है वो इंक्रीज हो जाता है बहुत ज्यादा, तो ब्रेकआउट्स के चांसेस बढ़ जाते हैं। हो सकता है कि मार्केट उस दिन तो आपका मूव ना करे और नेक्स्ट डे ये गैप अप दिखा दे बहुत बड़ा, इतना बड़ा गैप अप हो कि फिर हम लोग उसको ट्रेड ही ना करें और ये बेस चला, क्योंकि प्राइस मेरे एरिया पर है नहीं, तो फिर हम अब ट्रेड कहाँ पर करेंगे, तो इस कंडीशन में तो फिर हमें ट्रेड्स को अपने सेक्रीफाइस करना। तो एक रैली और बेस। अच्छा, इन बेस का हम बार बार आपसे बोल रहे हैं कि यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज होंगे। अच्छा, इससे पहले भी हमने बताया था कि वॉल्यूम्स इंक्रीज होने से हमें क्या फायदा, हमें क्या समझ में आ रहा है इससे कि जब मार्केट हमारी एक ड्राई कंडीशन में पड़ी हुई है, एक जब एक ड्राई कंडीशन में तो फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह की फॉर्मेशन हम लोग नहीं दे, कोई भी फॉर्मेशन नहीं कि हमारी किसी भी सपोर्ट का ब्रेकआउट हुआ, चलो हमने ट्रेड मार दिया, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ, फिर हम लोग बाई कर लिया, नहीं, हमें चाहिए एक हाई मूवमेंट अप साइड की तरफ, एक स्ट्रेचेबल पॉइंट्स पर जाने के बाद में जैसे ही प्राइस वहां पर हमें इंडिकेशन देता है कि हाइज अभी जो प्रोटेक्ट नहीं हो रहे थे, प्राइस हाई की बजाय हमारे लोज को प्रोटेक्ट कर रहा था, और जैसे प्राइस अपने हाइज को ब्रेक करने लग जाए, समझ लो आप कि अब बेस बना करके प्राइस अपने हाइज को ब्रेक करने की तैयारी कर रहा है, बेस बना करके उसी रैली को कंटिन्यू करने की ट्राई कर रहा है। आप तो देखोगे कि जैसे यहाँ पर रैली, ये एक बना हमारा बेस, ये हुई है, और यहाँ से ये साइड, चलो वॉल्यूम्स कम आ रही है, वॉल्यूम्स कम है, यहाँ वॉल्यूम्स कम है, या तो ये अप साइड की तरफ निकल जाए, है ना, और नहीं तो एक ड्राई मूव दिखा देने के बाद में रैली और यहाँ से हो जाए ड्रॉप, इसको क्या कहते हैं, रैली बेस, है ना, रैली बेस। अब फिर से हम लोग शुरुआत में चलते हैं। हमने क्या कहा था कि कुछ बेसिक नेचर होता है, वो जो वे ऑफ सर्वाइव, सर्वाइव करने के लिए जो भी चीजें हमें चाहिए, जो एलिमेंट्स हमें चाहिए, वो बेसिक नेचर मार्केट का ये है। शुरुआत में हमने आपको कुछ नियम बताए, 0.3% से लेकर के 0.5% का एक प्रॉपर में गैप चाहिए होता है। रेजिस्टेंस पर भले ही दो बार, अब ये मिनिमम हमें 2 टाइम से ज्यादा के मूवमेंट्स हमें चाहिए रहते हैं हमारे रेजिस्टेंस पर, यानी कि हमारे सप्लाई पर। दो बार से ज्यादा टच हो रहा है, ठीक है, हम उस सप्लाई को कंसिडर कर लेंगे। 3 बार हो रहा है, 4 बार हो रहा है, 5 बार हो रहा है, ठीक है, चलेगा। वही चीज हमें चाहिए अपने सपोर्ट पर। 3 बार से ज्यादा के मूवमेंट अगर हमें मिल जाते हैं ना, अब ऐसा नहीं है कि 2 बार भी अगर प्राइस है, 2 बार से ज्यादा के मूव दिखा रहे हैं हमको हमारे सपोर्ट पर, तो वो अच्छे नहीं है, वो ठीक है, लेकिन कंपेयर अगर हम करेंगे, अ, 3 टाइम के मूव से तो थोड़ा सा हमें कमजोर दिखाई पड़ेंगे। अगर 3 बार का हम वेट कर लेंगे तो फिर वॉल्यूम्स के प्रेशर्स वहां पर बढ़ेंगे, जिससे कि ड्रॉप होने के चांसेस बढ़ते हैं हमारे। एक रैली बेस्ड ड्रॉप, जैसे यहाँ पर रैली बेस्ड ड्रॉप हमने लिखा है ना, ये हुआ रैली, ये बेस और ये ड्रॉप। इसी तरह से जो अप साइड की तरफ मार्केट आपकी आई नीचे की दिशा में ड्रॉप, अब ये पूरा रहा आपका बेस, और बेस बना देने के बाद में इस एक जगह पर हम आपसे बार बार बोल रहे हैं कि वॉल्यूम्स इसकी इंक्रीज हुई। वॉल्यूम इंक्रीज होने की वजह से यहाँ पर प्रेशर हमारा बढ़ा, इस एक जगह पर प्रेशर हमारा बढ़ा, और जैसे ही प्रेशर बढ़ा यहाँ पर ब्रेकआउट, फिर, फिर सीधे नीचे की तरफ। ये जो नियम अभी हमने बताया ना, आप इसको अप्लाई करो अपने सप्लाईज पर एंड अपनी डिमांड्स पर। और जब फॉर्मेशन, जब आपके लेवल्स निकल आए, जब आपके सप्लाई एंड डिमांड्स आप ड्रॉ करो, तो ये कुछ बेसिक नेचर्स हैं, इन बेसिक नेचर को पकड़ो। अब जब इन बेसिक नेचर्स की हम लोग माइन्यूट लेवल पर आकर के एनालिसिस करते हैं, तो फिर हमें यहाँ पर समझ में आते हैं कैंडलिस्टिक पैटर्न्स। और थोड़ा सा हम लोग जूम करेंगे, अब आ जाते हैं मेरे पैटर्न्स। पैटर्न्स नहीं बोलेंगे इसको, कैंडल्स बोलेंगे। एक एक करके कैंडल्स को पकड़ो। हमें ये देख, देख करके समझना है कि जो स्विंग्स क्रिएट हो रहे हैं, आपके स्विंग्स क्रिएट हो रहे हैं, इन स्विंग्स में से हम कैसे अपने लिए एक हाई प्रोबेबिलिटी का स्विंग हाई या स्विंग लो फाइंड करें। हाई प्रोबेबिलिटी का स्विंग हाई या स्विंग लो, ये क्या होता है? क्या यहाँ कंफर्मेशन ले लेने के बाद में फिर स्टॉप लॉसेस जाते नहीं है क्या? तो ये हाई प्रोबेबिलिटी का स्विंग्स क्या है? देखिए, हाई प्रोबेबिलिटी के स्विंग्स का मतलब होता है आप मार्केट में जब भी देखो कि प्राइस में कोई हाई लग रहा है, कोई स्विंग लग रहा है, कोई भी चार्ट उठा, अब जैसे ही हम अपने एक पर्टिकुलर पॉइंट को, मान लीजिए इसको, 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 इसको मूव करो, आप थोड़ा सा जूम करो, ये, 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 ये वाले पॉइंट्स, इन्हें थोड़ा सा जूम करो, कौन से प्राइस एक्शन हमें दिखाई पड़ेंगे इस जगह पर? टाइप ऑफ फॉर्मेशन, बहुत सारे फॉर्मेशंस, बहुत सारी फॉर्मेशंस, उसमें से कॉमन फॉर्मेशंस हम आपको बताएं। एक कॉमन फॉर्मेशन आप देखो, 3 कैंडल्स की एक फॉर्मेशन, 3, 3 कैंडल की एक फॉर्मेशन बनेगी। ये 3 कैंडल्स कौन सी है, वॉल्यूम के साथ में हम बताएंगे आप। बहुत माइन्यूट एनालिसिस करने में ये सा-, ये, ये सारी चीजें काम आ जाएंगी। 1 2, इसके बाद में कलर अपोजिट हो जाएगा, प्राइस आपका सीधे डाउन साइड। ये कुछ, अ, समझ में आ रहा है। अब ये जो फॉर्मेशन है ना, ये 3 कैंडल की जो फॉर्मेशन है, इसी के वेरिएशंस है और बहुत अच्छे अच्छे वेरिएशंस हैं, 3 कैंडल्स के वेरिएशंस। सबसे पहली चीज, यहां पर हमें कमजोर कैंडल्स नहीं देखनी, वीक, हम कमजोर कैंडल को इग्नोर करेंगे। ये छोटी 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 कैंडल्स बन रही है, स्टार टाइप की कैंडल्स बन रही, बॉडीज है नहीं, विक भी है तो भी छोटी सी विक है, ऐसे कैंडल्स नहीं लेंगे। जितना हो सके ना आप प्रॉपर एक कैंडल्स लो, प्रॉपर एक कैंडल लो, जैसे कि एक, और इसके बाद में जो तीसरी कैंडल आपको दिखे एक बड़ी कैंडल। हमारी जो थर्ड, अ, स-, फर्स्ट वाली कैंडल है इसके ऊपर या तो ये क्लोज करे और नहीं तो फिर अगर क्लोज नहीं भी कर रही है, सिर्फ समझ रहे हैं ना, और ये तीन कैंडल्स होंगी। यहाँ पर देखिए सिर्फ जो हमने विक फॉर्म की इसमें, इसमें ये थर्ड वाली कैंडल में फॉर्म की है, एक जो इसमें विक होती है हमारी ये तीसरी वाली, सॉरी सेंटर वाली जो कैंडल, ये विक जितनी बड़ी होगी ना हमारी फॉर्मेशन उतनी ही स्ट्रॉन्ग। रेड रेड और एक बड़ी सी ग्रीन कैंडल, यहाँ पर ग्रीन ग्रीन और ये रेड कैंडल, सेंटर वाली कैंडल की अपर विक जितनी स्ट्रांग होगी, जितनी बड़ी विक होगी, वो उतनी इफेक्टिव फॉर्मेशन बनती है। और इसके अलावा काफी सारी फॉर्मेशन, एक दो तीन, अब ये तीन कैंडल्स की फॉर्मेशन। अब इनकी वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स कैसी होंगी, इनमें वॉल्यूम्स का क्या रोल प्ले होता है। फर्स्ट वाले की वॉल्यूम बिल्कुल नॉर्मल, फर्स्ट की वॉल्यूम बिल्कुल नॉर्मल रखना, सेकंड की कैसी भी रहे चलेगा, कैसी भी रहे चलेगा। बस जो थर्ड वाली अपनी कैंडल है, जो थर्ड वाली कैंडल है इसकी वॉल्यूम ज़्यादा होनी चाहिए। किससे? सेंटर वाली कैंडल, सेंटर वाली कैंडल से ज़्यादा हो, वो फर्स्ट के ऊपर भी निकल जाए चलेगा, बस सेकंड वाली से ऊपर में होना चाहिए। फर्स्ट कैसे भी चलेगा, सेकंड वॉल्यूम कैसे भी चलेगी, बस जो फर्स्ट थर्ड वाली आपकी वॉल्यूम है ना ये ज़्यादा होनी चाहिए। दूसरा, बहुत ध्यान से गौर से सुनिएगा, फर्स्ट वाली कैंडल कैसी भी हो चलेगा, सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम कैसी भी हो, हाई हो लो हो, किसी भी तरह की हो चलेगा, बस सेकंड वाली थर्ड वाली जो आपकी कैंडल है ना, थर्ड वाली कैंडल ये ज़्यादा आ, क्या बोलते हैं, इस वाली से, सेंटर वाली कैंडल है ना, इससे ज़्यादा होनी। ये सबसे फर्स्ट वेरिएशन है इसका वॉल्यूम्स का, और ये दोनों में ही अप्लाई होगा, इसमें चाहे इसमें। And these are lower time frames for formation. क्या क्या हमने बताया अभी तक? एक तो स्विंग्स, आपके सप्लाई एंड डिमांड्स को ड्रॉ करने की कुछ हमने टेक्निक बताई है, कुछ नियम बताए, उस पर से कुछ बेसिक नेचर्स बताए, वो बेसिक नेचर हेल्प करेंगे आपको आपके सप्लाई एंड डिमांड्स को रीड। और जब रीडिंग्स हो जाएगी तो फिर हम लोग और मैन्यूट प्राइस एनालिसिस करेंगे इसकी लोअर टाइम फ्रेम फाइव मिनट पर, क्योंकि सारा जो भी हम कर रहे हैं एनालिसिस वो फाइव मिनट पर ही कर रहे हैं। और थोड़ा सा जूम आउट करेंगे ना, आपको इन तीन कैंडल्स की अपनी इन्फॉर्मेशन को देखना है। इन सबको देख करके करना क्या है, सिर्फ रीडिंग करो, बस रीड करो प्राइस को। मार्केट ऊपर जाए मार्केट नीचे जाए फर्क नहीं पड़ना चाहिए, आप रीडिंग करो और अपनी एक एनालिसिस निकालो। अच्छा यहाँ तक तो हम सही हैं, अब आगे का प्रोस्पेक्टिव क्या होगा, और उसे नोट करो, क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा, क्या समझ में आ रहा है। ऐसा तो नहीं है कि बस हम लोग रीड करते चले जा रहे हैं और समझ में कुछ नहीं आ रहा। इसे पढ़ो। और ये जो नेचर नेचर बात हम बार बार बोल रहे हैं, बेसिक नेचर, बेसिक नेचर क्या है, उस नेचर को भी पकड़ने की कोशिश करो। अगर हम आपसे बोल दें कि नेक्स्ट फाइव डेज सिर्फ यही प्रैक्टिस आपको करनी है, तो ये फाइव डेज बड़े कम पड़ेंगे। बताने को तो हमने आपको बता दी, ये सब बहुत छोटी छोटी बताने के लिए सारी चीज़ें बहुत छोटी हैं, इनकी प्रैक्टिस अभी भी हम करते हैं। हमारा कोई बहुत बड़ा एक्सपीरियंस थोड़ी ना है। आप जिस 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 मार्केट में हम लोग काम कर रहे हैं उसमें मेरा एक्सपीरियंस कुछ नहीं है। बहुत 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 सालों से लोग काम कर रहे हैं, बूढ़े हो गए काम करते करते। कहते हैं कि डॉक्टर की फील्ड एक ऐसी जिसका जो कभी ख़त्म नहीं होती, उसकी पढ़ाई कभी ख़त्म नहीं होती, हमेशा उसकी पढ़ाई होती। एक लॉ की डिग्री ऐसी है, इसकी पढ़ाई कभी ख़त्म ही नहीं होती। इसके बाद में हमें ऐसा लग रहा है, हो सकता है डॉक्टर और एडवोकेट इनके बाद में भी कुछ चीज़ें, कुछ प्रोफेशंस अपने ऐसे होते हैं जिसमें पढ़ाई का कुछ दिया, हमें नहीं लगता कि किसी भी प्रोफेशन में सीखने का प्रोसेस कभी ख़त्म होता है। लेकिन अगर कोई बहुत अल्ट्रा लेवल पर अगर कुछ रीडिंग्स हो रही है तो हमें लग रहा है इस मार्केट का भी जो पढ़ाई का तरीका है ना, इसकी प्रैक्टिस कभी ख़त्म नहीं होती। आपको पता है रोज़ मार्केट खुलती है और रोज़ प्राइस एक्शंस, नए नए प्राइस एक्शंस बनते हैं, रोज़ नई तरह से मार्केट चलती है, रोज़ नई चीज़ें हमें सीखने को मिलती है। तो इतनी चीज़ें भी जो हमने आपको बताई हैं ये सारी पढ़ो। अभी हम चल रहे सीधे आपको वहाँ चार्ट के ऊपर, और चार्ट के ऊपर कुछ कुछ हम एग्जाम्पल देने की कोशिश करें तो उसको देखिए। फिर Whatsapp पर मैसेज नहीं, हमने कहा था ना क्लास, क्लास में हो, क्लास में बैठे हुए हो, उसकी रिकॉर्डिंग हम नहीं देंगे। सारी चीज़ों के नोट्स बनाओ, नोट्स बनाने में अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो बताओ, वो हम क्लियर करेंगे। बाई चांस मान लो क्लास मिस हो गई या इंटरनेट कनेक्शन है, बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो दो चार पाँच लोगों का होगा वो हम देख लेंगे। इतना भी दो चार पाँच लोगों का भी, एक दो लोगों का होगा जो इंटरनेट कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम होगी। जो गाँव में या मान लीजिए किसी ऐसे एरिया में जहाँ पर नेटवर्क कम है तो उनकी प्रॉब्लम हो सकती है, वरना सभी लोगों के पास इंटरनेट बढ़िया है <clears throat> तो कुछ लोगों की प्रॉब्लम हो सकती है, ज़्यादातर लोगों की नहीं। अब इसको, इसके नोट्स बनाइए, प्रॉपर नोट्स बनाइए।